नमस्कार, आप देख रहे हैं GOV news. तो दोस्तों, वक्त हो गया है दोपहर की बड़ी खबरों को जानने का। तो उससे पहले अगर आपने अभी तक GOV news को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाकर GOV news को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए।
सुप्रीम कोर्ट का सभी राज्यों को निर्देश, कहा डॉक्टर्स, मेडिकल स्टाफ की सैलरी समय पर दें। जी हां, देश में इस बीमारी का कोहराम जारी है। इस बीमारी से पीड़ित मामले लगातार तेजी से बढ़ते जा रहे हैं। इस बीमारी की लड़ाई में केंद्र के साथ सहयोग कर रहे सभी राज्य सरकारें मिलकर काम कर रही हैं। इस बीमारी की वैक्सीन अब तक बाजार में नहीं आ पाई है। देश में इस बीमारी के मरीजों की संख्या साढ़े सोलह लाख तक पहुंच गई है। इसी बीच केंद्र की modi सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में बताया कि पंजाब, महाराष्ट्र, त्रिपुरा और कर्नाटक फ्रंटलाइन वर्कर्स की सैलरी समय पर नहीं दे रहे हैं। इस पर सुप्रीम कोर्ट ने सभी राज्यों से कहा है कि वे डॉक्टरों, मेडिकल स्टाफ का वेतन समय पर दें। आपको बता दें कि सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र सरकार से कहा है कि वे मेडिकल स्टाफ और डॉक्टरों को समय पर सैलरी मिले, इसके लिए ज़रूरी कदम उठाए। साथ ही ध्यान रखें कि फ्रंटलाइन वर्कर्स का वेतन मिलने में देरी न हो। इससे पहले पिछले महीने भी सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि डॉक्टर्स, स्वास्थ्य कर्मियों की सैलरी देने में देरी न करें। उत्तर प्रदेश में गाड़ी चलाते वक्त मोबाइल पर बात करने वालों की अब खैर नहीं, पुलिस वसूलेगी दस हज़ार रुपये तक जुर्माना। जी हाँ, अक्सर देखा जाता है कि लोग वाहन चलाते वक्त फ़ोन पर बात करते दिखाई पड़ते हैं। इसमें दो पहिया और चार पहिया गाड़ी चलाने वाले शामिल हैं। लेकिन अब ऐसा अगर आप यूपी में करते हैं तो आपको बहुत महंगा पड़ सकता है। सूबे की योगी सरकार ने एक बड़ा फैसला लेते हुए मोटर यान नियमावली में बढ़ी हुई दरों को लेकर आदेश जारी किया है। इस नए फैसले के बाद अब अगर आप पहली बार पकड़े जाते हैं तो एक हज़ार रुपये जुर्माना लगेगा। इसके साथ ही दूसरी बार ऐसा करने पर दस हज़ार रुपये जुर्माना देना पड़ेगा। news एजेंसी एएनआई के अनुसार उत्तर प्रदेश सरकार ने ट्रैफिक नियमों का उल्लंघन करने वालों पर बढ़ी हुई जुर्माने की राशि को लेकर आदेश जारी किया है। वाहन चलाते वक्त फ़ोन पर बात करने पर पहली बार एक हज़ार रुपये और दूसरी बार दस हज़ार रुपये जुर्माना लगेगा। इसके साथ ही बिना हेलमेट वाहन चलाने पर एक हज़ार रुपये का जुर्माना लगेगा। राजस्थान में जारी सियासी संग्राम के बीच बड़ी खबर, जयपुर से जैसलमेर के सूर्यगढ़ शिफ्ट हो सकते हैं कांग्रेस के विधायक। जी हां, सचिन पायलट की नाराजगी के बाद राजस्थान में शुरू हुआ राजनीतिक घमासान खत्म होने का नाम नहीं ले रहा है। सूबे में सियासत में रोजाना बदलाव हो रहा है। सूबे की सियासत के लिए विधानसभा का सत्र कई मायनों में अब खास नजर आ रहा है। इसी बीच राजस्थान से एक बड़ी खबर फिर से सामने आ रही है। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार राजधानी जयपुर के होटल फेयर माउंट में मौजूद कांग्रेस विधायकों को सीएम अशोक गहलोत शिफ्ट करने जा रहे हैं। इन विधायकों को चेकआउट करने के लिए कहा गया है। आपको बता दें कि कांग्रेस के विधायकों को जयपुर से जैसलमेर शिफ्ट किया जा सकता है। इसके साथ ही इन लोगों को घर से पंद्रह दिनों का सामान मांगने का निर्देश दिया गया है।
इन विधायकों को जैसलमेर के सूर्यगढ़ रखा जा सकता है। खबर यह भी है कि सूबे की कांग्रेस सरकार ने अन्य जगहों को भी ऑप्शन के तौर पर तैयार रख रखा है। हालांकि इसे लेकर अब तक कोई औपचारिक बयान कांग्रेस पार्टी की तरफ से नहीं आया है। देश में इस बीमारी से लड़ाई जारी, 24 घंटे में रिकॉर्ड छह लाख बयालीस हजार इस बीमारी के टेस्ट हुए। जी हां, देश में इस बीमारी के बीच 24 घंटे में छह लाख बयालीस हजार पाँच सौ अस्सी से ज़्यादा टेस्ट किए गए। आने वाले समय में राज्यों के सहयोग से प्रतिदिन 10 लाख टेस्ट करने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने इस बीमारी से निपटने के लिए व्यापक परीक्षण, ट्रैकिंग और उपचार की रणनीति को लागू किया हुआ है। भारतीय आयुर्विज्ञान अनुसंधान परिषद और केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने हाल ही में सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को इस बीमारी की जांच क्षमता बढ़ाने के लिए अल्पकालिक और दीर्घकालिक विधियों को लेकर परामर्श किया हुआ था। दो हफ्ते पहले केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय की सचिव प्रीति सूदन और आईसीएमआर के महानिदेशक बलराम भार्गव ने एक संयुक्त पत्र में कहा था कि उभरते हुए परिदृश्य में जांच क्षमता बढ़ाए जाने की आवश्यकता है। अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने कहा, चुनाव में देरी नहीं चाहता, लेकिन डाक मतपत्र से नतीजों में विलंब हो सकता है। जी हां, अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि वह चुनाव में देरी नहीं करना चाहते हैं। साथ ही उन्होंने आशंका जताई कि डाक मतपत्रों की गिनती में हफ्तों का वक्त लग सकता है और चुनाव नतीजे बाधित हो सकते हैं। अमेरिका में राष्ट्रपति पद के लिए चुनाव तीन नवंबर को होने वाले हैं। दूसरे कार्यकाल के लिए उम्मीदवार ट्रंप डेमोक्रेटिक प्रत्याशी और पूर्व उपराष्ट्रपति जो बाइडेन से कड़े मुकाबले का सामना कर रहे हैं, जो कि कई चुनाव पूर्व सर्वेक्षणों में आगे चल रहे हैं। ट्रंप ने पहली बार नवंबर में होने वाले राष्ट्रपति चुनाव को टालने की बात खुलकर कही है। विपक्षी डेमोक्रेटिक पार्टी के नेताओं ने फौरन उनके इस सुझाव की आलोचना की। इसके बाद दिन में ट्रंप अपनी बात से पीछे हट गए। ट्रंप ने चुनाव से केवल छियानवे दिन पहले ट्वीट किया और कहा कि सभी के लिए डाक से मतदान, न कि गैर मौजूदगी में डाक से मतदान, जो कि अच्छा है, इतिहास में सबसे गलत और छलपूर्ण चुनाव होगा।